Hi friends, welcome to my YouTube channel tech sumo Haryana. I hope कि आप खुश होंगे, अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में देख सकते हो हमारे पास एक ये होम थिएटर है और दोस्तों ये Cemex कंपनी का होम थिएटर है, दिखा देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अंदर जो कस्टमर प्रॉब्लम बता रहा है कि बोल रहा है कि जैसे आउटपुट में ये फोर इन वन का है तो इसमें दो में आवाज़ नहीं आ रही और दो में आवाज़ आ रही है। तो एक बार मैं चेक करवा देता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसको खोल लिया है और इसके बोर्ड को लगा लिया है बाहर। ठीक है, थोड़ा नीचे करके दिखा देता हूँ। ये इसका बोर्ड है, देख सकते हो आप। इसके अंदर बेस ट्रेबल और वॉल्यूम का एक साथ दिया हुआ है। यहाँ पे थोड़ा जूम कर लेते हैं, ये देख सकते हो, ये वॉल्यूम का हो गया, बेस ट्रेबल तीनों का यहाँ दे रखा है। तो फ्रेंड्स, इसका अंदर हमको सबसे पहले इसकी जो पीछे की वायर चेक कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पे किसी ने बहुत ही अच्छा जुगाड़ कर रखा है। ये देखिए, ये पीएफ है, जहाँ लगना चाहिए तो वहाँ पे नहीं। तो फ्रेंड्स, इसको चेक करने के लिए आपको एक स्पीकर की आवश्यकता पड़ेगी, जिससे आप इसको मान लो चेक कर सकते हो कि मान लो आईसी में गड़बड़ है या क्या कुछ। तो अभी मैं दिखा देता हूँ एक बार आपको कि इस बोर्ड को मान लो चेक करोगे तो किस टाइप से मान लो किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, एक स्पीकर ले लेना है। जैसे मैंने यहाँ पे एक स्पीकर को ले लिया है, तो छोटा मान लो चार इंची स्पीकर है ये। तो दोस्तों, इसको यहाँ पे जैसे ये हमारी आउटपुट की पिन आई हुई है, तो इसका हम देखेंगे ये ऊपर वाला जो है ये मान लो ग्राउंड है, जैसे ये वाला है। तो एक इसके अंदर हम अपनी पहले एक तार फिक्स कर लेंगे। बिल्कुल देसी टेक्निक बता रहा हूँ फ्रेंड्स, इसमें आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, यहाँ पे आपने एक वायर जो है यहाँ पे ग्राउंड में फिक्स कर लेना है। बेस को ऑन कर रहा हूँ तो इसमें भी बेस आ रहा है, तो इसका मतलब ये हमारी बेस की तार हो गई। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लगा के देखेंगे, बेस को हमने ज़ीरो कर रखा है तो यहाँ पे हमारी कोई भी वॉल्यूम नहीं आ रही है। और जैसे ये तीसरा नंबर पिन है, तीसरी आईसी का पहला पिन, उस पर हम लगा रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आवाज़ आ रही है। ये देखिए इस टाइप से आवाज़ आ रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपका बेस आ रहा है, यहाँ पे आवाज़ आ रही है, तो इसका मतलब इस आईसी में प्रॉब्लम है।
तो फ्रेंड्स अभी हम इसके पैनल को बाहर निकाल लेंगे, तो ये नोब वगैरह हमको बाहर निकालनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये चिमटी की सहायता से या किसी चीज़ की सहायता से अड़ा के आप इसको निकाल सकते हो। तो दोस्तों चैनल पे फर्स्ट टाइम आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को दबा दे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। तो दोस्तों लाइक करना भूल जाते हो तो आप लाइक कर लो, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना ताकि नए वीडियो का जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों इस टाइप से आपको ये जो पूरा पैनल के नट वगैरह ये खोल लेने हैं।
मैं दिखा देता हूँ यहाँ साइड में इस पीएफ को करके। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप देख सकते हो कि ये जो आईसी है ये बिल्कुल फट गई है यहाँ से। ये देखिए आईसी जो है ये बिल्कुल फट गई है, देख सकते होंगे फ्रेंड्स, आईसी बिल्कुल फट चुकी है। तो अभी इसको निकालना कैसे है, जो सही तरीका है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आईसी फटी हुई है तो यहाँ से आप देख सकते हो कि आईसी बिल्कुल ही फूल गई है और ये देखिए उसका चूरा हो गया बिल्कुल, नहीं फिर आईसी का बिल्कुल भी नहीं होता है। तो यहाँ से हम जो नट है इसको खोल लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर
तो फ्रेंड्स इसके लिए हम डीसोल्डिंग वायर यूज़ करेंगे। ये बहुत ही अच्छे से मान लो कंपोनेंट को निकाल देती है और एक्स्ट्रा सोल्डर को अब्जॉर्ब कर लेती है। तो ये आपको दस रुपये की मान लो मिल जाएगी फ्रेंड्स, ज़्यादा बड़ी लोगे तो बड़ी भी मिल जाती है। तो इस टाइप से इसको देखिए टच करना है, जहाँ पे जो पार्ट हमें निकालना है उसके ऊपर ऐसे रख लेना है और आयरन की सहायता से इसको कुछ सेकंड रख के और खिसका देना है। तो उससे क्या होगा कि जो हमारा जो साइड का जितना भी सोल्डर होगा दोस्तों वो अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेगी और ये मान लो सोल् डिसोल्डर कर देगी। तो इससे क्या रहेगा, आपका बोर्ड का प्रिंट भी मान लो नहीं फटेगा, तो ये अच्छा रहता है। तो देख सकते हो कि इसने पूरा मान लो क्लीन कर दिया है बोर्ड को। यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हो ये थोड़ा सा निकाल लिया मैंने आईसी को, और यहाँ से आप देख सकते हो कितना मान लो ये जल गया था, ख़राब हो गया था। तो ये टी डी ए बीस तीस आई सी होती है दोस्तों, आपको मार्केट में मिल जाएगी और ओरिजिनल आईसी है ट्राई एंगल वाली। तो ट्राई इसमें लोकल भी मिलती है और ट्राई एंगल वाली जो है ओरिजिनल भी मिलती है। तो पूरा आईसी देखो कैसे ब्लास्ट हो गया था।
तो दोस्तों यहाँ पे ये हीट सिंक पेस्ट लगा है, तो हम अब जो नया आईसी लेंगे वो भी ऐसा ही आईसी लेंगे और इस बोर्ड को आप अच्छे से क्लीन कर लेना, ठीक है फ्रेंड्स। तो देख सकते हो पूरा प्रिंट चमक रहा है। अभी हम है ना नई आईसी लेंगे, ये देख सकते हो मैंने नई आईसी ले ली है tda 2030 और वही ट्रायंगल वाली है। तो दोस्तों इसको लगाने का सही तरीका ये रहता है कि इसके पीछे जो सिल्वर वाला हिस्सा होता है इस पे हम हीट सिंक कंपाउंड लगाएंगे, ये वाला, ये भी मार्केट में मिल जाता है। तो दोस्तों जितनी भी आईसी यूज होती है सबके पीछे लगाया जाता है ताकि आईसी गर्म होके ख़राब ना हो जाए। तो यहाँ सबसे पहले हमारी जो आईसी है उसको बैठा लेंगे सही से और इसका जो नट था दोस्तों वो टाइट कर लेंगे एकदम। तो बिल्कुल इसको प्रॉपरली जैसे है होल होता है इसके अंदर उसमें कर लेना आपको बिल्कुल सेट पूरे, देखिए इस टाइप से आपको सेट कर लेना है। उसके बाद में जो इसका नट था उसको भी पूरे अच्छे से टाइट कर देना ताकि मान लो कोई दोबारा से ख़राब ना हो या स्पार्किंग वगैरह जले ना। तो इस टाइप से इसको पूरा आपको अच्छे से मान लो कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इस बोर्ड को अच्छे से रख के और यहाँ पे हम दोबारा सोल्डिंग कर देंगे। तो दोस्तों सोल्डिंग करने का भी एक तरीका होता है भाई, मोस्टली लोगों को आता है, जिसको नहीं आता उसको मैं बता रहा हूँ। तो दोस्तों सोल्डर को सबसे पहले पेस्ट लगा लीजिए। उसके बाद में आयरन को आप जैसे ये पिन है तो पिन के बराबर में रख लीजिए ताकि वो थोड़ा हिट हो जाए अच्छे से। तो उसके बाद ये जो सोल्डिंग होती है वहाँ आपको जाके लगा देनी है, तो ये अपने आप मान लो इसके इर्द गिर्द घूम जाएगा। नहीं फिर दोस्तों हम जैसे वो करते हैं तो आपस में जो प्रिंट है हमारा मिलना नहीं चाहिए। जो प्रिंट मिल गया तो बोर्ड भी ख़राब हो सकता है और कुछ भी हो सकता है दोस्तों। तो इस टाइप से आपको ना बहुत ही अच्छे से इसको लगा लेना है आसपास में, ठीक है फ्रेंड्स। ये लग गया है यहाँ पे। और दोस्तों इसको फिर से हम साफ़ कर लेंगे ब्रश की सहायता से, ताकि जो इसके अंदर थोड़ा बहुत ऑयल वगैरह होता है तो वो मान लो आपस में टच ना करे। तो यहाँ पे मैं फिट कर लेता हूँ, सारा काम हो गया, नहीं फिर वीडियो लंबा हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इसको कर लिया बिल्कुल फिट, आप देख सकते हो ये बिल्कुल फिट हो गया है। तो अभी इसका आपको टेस्टिंग करके सुनाते हैं। तो मेरे पास ये वाला स्पीकर है, तो चारों पॉइंट में इसकी जो आवाज़ है वो सुना देता हूँ आपको मैं एक बार।